इस मड्यूल में हम फाइलम आर्थ्रोपोर्ट के सब फाइलम हेक्जोपोर्ट में रोल ओफ इंसेक्स एज पैस्स डिसकस करेंगे इंसेक्ट के बारे में हम पढ़ रहे हैं कि इंसेक्ट जो हैं ये पेरासाइट्स भी हैं इंसेक्ट वेक्टर्स भी हैं अब बहुत से इंसेक्ट जो हैं वो पैस्ट भी हैं इंसेक्ट पैस्ट क्या होंगे जब ये भी डिजीज कॉस करेंगे पैस्ट इंसेक्ट जो हैं एनिम क्वालिटी इंक्रीज होगी बलके उनकी क्वालिटी आफ प्रोडक्शन भी है लाइक एग प्रोडक्शन मिल्क प्रोडक्शन मीट प्रोडक्शन उसके ओपर भी इफेक्ट आएगा और इसके साथ साथ जो बहुत से एनिमल की प्रोडक्ट्स हैं मुख्तलिफ प्रोडक्ट् इंसेक्ट ऐस पेस्ट जो है वो अटेक करेंगे अटेक जो है वो प्लांट्स के डिफरेंट पार्ट्स पे करेंगे उसकी रूट्स पे भी अटेक करेंगे इंटायर प्लांट पे भी अटेक करेंगे उसके लीव्स पे भी करेंगे और उसकी स्टेम पे भी करेंगे और उस इंसेक्ट पेस्ट की मुख्तलिफ स्टेजिस होंगी एक लारवे प्यूपे अडल्ट जो के मुख्तलिफ स्टेजिस पे उस प्लांट को as a pest अटेक करेंगे और मुख्तलिफ किसंगी बीमारियां जो हैं वो इनके साथ associated है for example इसके एक important disease जो है वो है Dutch M disease potato virus esters yellow ये सारी diseases जो है मुख्तलिफ plants के अंदर they are caused by the insects that act as pests अब insect pests जो है वो crops को as a pest है जहरे दे harmful हैं तो वो crops को destroy कर देंगे ना सिर्फ पूरी crop को बाज अकात अगर destroy नहीं भी करते तो वो crops की जो production है उसकी quantity को reduce कर देंगे उसकी quality को ये खराब कर देंगे और जो इसमें पैस हैं वो अपनी मुख्तलिफ activities को crop destruction के लिए use करेंगे like biting, chewing, boring, sucking and defoliation activities यानि उसके सारे जो leaves बगर हैं उसको वो damage कर देंगे फिर इसके अंदर उनके plant के मुख्तलिफ parts के उपर injuries आजेंगी, उसको हम कहते हैं spot injuries, like आपने mulberry के tree में देखा होगा अगर उसके उपर insects का बहुत ज्यादा attack आता है तो उसके leaves जो हैं वो मुख्तलिफ जगों पे damage हो जाते हैं उसको हम कहते हैं spot injuries और इस से जो है disease के attack के chances बहुत ज्यादा बढ़ जाएंगे similarly ये ना सिरफ उसकी बलके live crop जो है उसको destroy करेंगे बलके बहुत से insect as a pest जो हैं जो stored products होती हैं जो stored crops होती हैं wheat, grain, rice, बारले, pulses हैं उनके उपर भी बहुत से insect as a pest attack करेंगे उस तुरत में इनको हम कहेंगे stored grain pest ये stored grain pest जो हैं ये बहुत ज़्यादा जो granular food है उसके damage के जिमेदार है इसके अंदर potato, tuber, moth जो के Irish potato के उपर attack करता है इसी तरह से crops के लावा, cash crops के लावा या दूसरी भी crops के लावा बहुत से fruits, vegetables उनके उपर भी insects जो हैं वो as a pest attack करेंगे और sometimes ये crops fruits ये उनके लिए unattractive भी होंगी unremarkable भी होंगी लेकिन वो उनको as a food use करेंगे like crucifree family के जो plants हैं उसके उपर insect जब attack करेंगे तो उसके leaves को damage करते हुए एक particular disease cause करेंगे जिसको हम कहेंगे diamond back moth और diamond back moth जो है इसका नाम जो है scientific वो है plutila zylos stila अब ये कुछ important insect pests हैं potato tuber moth के अब ये मौत की three stages हैं आप देखेंगे ये इसका larva pupa और ये भी इसकी जो है adult stage है लेकिन it is not fully developed और ये है full potato tuber moth potato tuber moth का नाम है phothory moya और पर कुलेला और ये lapidopteran insects हैं lapidopteran insects जो हैं ज़्यादा तर crops के उपर fruits के उपर, vegetables के उपर attack करते हैं और ये किसी भी stage में attack कर सकते हैं larva pupa adult लेकिन हर stage पे इनकी जो attacking surface है that is different तो इसको control करने के लिए insects as a pest के मुफलिफ किसम के method है ज़्यादा तर इनको pesticides से control किया जाता है लेकिन pesticides तुके atmosphere को भी, environment को भी damages हो सकते हैं तो इसके लिए जो most advanced methods हैं आजकल control करने के लिए उनको हम कहते हैं biological control biological control में दूसरे ही insects इनकी मुफलिफ stages को as a food यूज कर लेंगे और environment के लिए ये harmful नहीं होंगे तो insects को हमने मुफलिफ phases में देखा कि ये as a pest किस तरह से crops के लिए damaging है और जब बहुत ज़्यादा pest का अटेक आता है तो जब अपने ये threshold लेवल तक पहुंच जाता है तो उससे country की economy में जो है तो जाता है तो रिश्टाप्ट